की स्टार्ट। पहला प्रश्न, आज ज़्यादातर क्वेश्चन अपने लोकसभा चुनाव पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको याद रखना है कि 18वीं लोकसभा चुनाव हुए हैं अभी, नतीजों में राजस्थान के संदर्भ में असत्य कथन बताइए। भारतीय जनता पार्टी को सीटें आई है 14, टोटल राजस्थान में लोकसभा सीटें कितनी है? 25। कांग्रेस, कांग्रेस का गठबंधन सभी छोटी मोटी बहुत सारी पार्टियां थी उनके साथ मिलकर था, जिसका नाम रखा गया इंडिया। ठीक है, क्या रखा गया? इंडिया। तो उसको सीटें कितनी आई है? 11 सीटें आई है। सबसे बड़ी जीत महिमा कुमारी राजसमंद की है, उनको मिली है। और सबसे छोटी जीत मंजू शर्मा, ये गलत है। सबसे छोटी जीत राव राजेंद्र को मिली है, तो ये गलत हो जाएगा। अब जितने भी मैं क्वेश्चन, जितनी भी चीज़ें आपको बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, आप अच्छे तरीके से उन्हें अध्ययन जरूर कर लें। देखो, सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि पहला प्रश्न ये बनता है कि अब की बार लोकसभा चुनाव कौन से हुए? 18 में, सन कौन सा? 2024। ठीक है, राजस्थान में सीट कितनी? 25। 25 सीटों पर कितने चरणों में चुनाव हुए थे? 2 चरणों में चुनाव हुए थे। पहला 19 अप्रैल को हुआ था 12 सीटों पे और दूसरा 26 अप्रैल को 13 सीटों पे। टोटल लगभग जो मतदान का प्रतिशत रहा था वो लगभग 62% रहा था, ये आपको याद रखना है। अब क्या है कि एनडीए यानी भाजपा को 14 सीटें मिली, इंडिया और यानी कांग्रेस का गठबंधन था, इंडिया एक गठबंधन बनाया गया, 11 सीटें मिली। तो ये दो बहुत बड़ी बात है। 2019 जो 17वीं लोकसभा के चुनाव थे उसमें आरएलपी पार्टी को एक सीट और भाजपा को 24 सीटें मिली थी। अब की बार देखो 14 भाजपा और कांग्रेस 11 सीटें। सबसे बड़ी जीत जो मिली वो महिमा कुमारी को मिली थी, राजसमंद की महिमा कुमारी है। इन्होंने किसको हराया था? और ये महिमा कुमारी भाजपा की है। इन्होंने कांग्रेस के दामोदर गुर्जर को लगभग 3,92,000 वोटों से हराया। सबसे छोटी जीत राव राजेंद्र सिंह की रही थी जयपुर ग्रामीण से, ये भी भाजपा के हैं। इन्होंने कांग्रेस के अनिल चोपड़ा को लगभग 1600 वोटों से हराया। ये आपको याद रखना है। अब हम चर्चा कर लेते हैं इंपॉर्टेंट। एक ये याद रखना कि सबसे युवा सांसद कौन बनी है, तो सबसे युवा सांसद बनी है संजना जाटव भरतपुर से, 26 साल की है, क्योंकि लोकसभा चुनाव के लिए 25 वर्ष आयु चाहिए। सबसे बुजुर्ग बने हैं ब्रजेंद्र ओला जो झुंझुनू के हैं, लगभग 71 साल के हैं। और नोटा को जो वोट आए थे, नोटा को वो आए थे 0.84%। ठीक है, इतनी चीज याद रखना। अब अपने राजस्थान में 25 सीट है तो हमें 25 वालों को जरूर याद रखना है। देखो राजस्थान लोकसभा चुनाव अपडेट, बीजेपी यानी एनडीए विजेता सीट 14, बीकानेर से जीते अर्जुन राम मेघवाल, झालावाड़ 12 से जीते दुष्यंत सिंह, पाली से पीपी चौधरी, उदयपुर से मन्नालाल, जालोर सिरोही से लुम्बाराम, चित्तौड़गढ़ से सीपी जोशी, जयपुर शहर से मंजू शर्मा, कोटा बूंदी से ओम बिरला, राजसमंद से महिमा कुमारी, जयपुर ग्रामीण से राव राजेंद्र सिंह, जोधपुर से गजेंद्र सिंह शेखावत, अलवर से भूपेंद्र यादव, ये मंत्री है, देखो ये भी मंत्री, ये भी मंत्री, पीछे पीपी चौधरी, वो अर्जुन राम मेघवाल, अजमेर से भागीरथ चौधरी और भीलवाड़ा से दामोदर अग्रवाल। ये चौदह सीटें किसके खा, खाते में गई है? भाजपा के। कांग्रेस यानी इंडिया विजेता सीट ग्यारह, इसमें से ग्यारह में से क्या हुआ कि आठ सीटें कांग्रेस को स्पष्ट थी और तीन गठबंधन से आई है। कौन कौन सी आई है वो देख लेना। करौली धौलपुर भजनलाल जाटव, दौसा से मुरारी लाल मीणा, भरतपुर से संजना जाटव, श्री गंगानगर हनुमानगढ़ से कुलदीप इंदौरा, नागौर से हनुमान बेनीवाल, ये आरएलपी पार्टी है, ठीक है, इसका गठबंधन था इंडिया से। बांसवाड़ा से राजकुमार रोत, ये बीएपी पार्टी है, इसका गठबंधन भी इंडिया से था। सीकर से अमराराम माकपा के थे, इनका गठ गठबंधन भी किसके साथ था? इंडिया के साथ। झुंझुनू से ब्रजेंद्र ओला, चूरू से राहुल कस्वां, टोंक सवाईमाधोपुर से हरीश चंद्र मीणा और बाड़मेर से उम्मीदा राम बेनीवाल, जिन्होंने रविंद्र भाटी को हराया। तो ये ग्यारह सीटें इंडिया यानी कांग्रेस और ये चौदह सीटें भाजपा यानी एनडीए। ये आपको याद रखना है, एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकता है। अगला प्रश्न देखो, अठारहवीं लोकसभा चुनाव में राजस्थान से तीन महिला सांसद बनी, उनमें कौन सी शामिल है? यानी पच्चीस में से तीन महिला सांसद बनी है। मंजू शर्मा बनी है, संजना जाटव बनी है और महिमा कुमारी बनी है। प्रियंका बेलान नहीं बनी है, ये श्री गंगानगर हनुमानगढ़ लोकसभा सीट से हार गई थी, किससे? कुलदीप इंदौरा से, भाजपा के थी। तो अठारहवीं लोकसभा चुनाव राजस्थान से तीन महिला सांसद बनी, महिमा कुमारी राजसमंद से, संजना जाटव भरतपुर से और मंजू शर्मा जयपुर से। हम तीनों को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि महिला सांसद, जैसे अभी अपने राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुए थे तो इसमें बीस महिला विधायक बनी थी, और अब आपको याद रखना है कि महिला सांसद, लोकसभा सांसद कितनी बनी है? तीन, महिमा कुमारी, संजना जाटव, मंजू शर्मा। और जब जब महिलाओं का नाम आता है एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, और उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको टोटल प्रश्न करवा रहा हूँ। अठारहवीं लोकसभा चुनाव में राजस्थान के कितने विधायक सांसद बने? अब ये ये फंडा रहता है, जब भी कोई विधायक सांसद बन गया तो भाई उपचुनाव होंगे, जब सांसद कोई विधायक बन गया तो वहां उपचुनाव होंगे, क्योंकि छह महीने के अंदर वो सीट भरनी होती है। अभी राजस्थान के अंदर एक सौ निन्यानवे सीटें थी, बागीदौरा विधानसभा उपचुनाव हो गए, अब दो सौ हो गई, लेकिन वापस पांच फिर खाली हो गई। कारण कि पांच विधायक है वो सांसद बन गए, पांच विधायक एमएलए से एमपी बन गए। कौन कौन से? तो अठारहवीं लोकसभा चुनाव में राजस्थान के पांच विधायक है वो लोकसभा सदस्य बने हैं। दौसा से मुरारीलाल मीणा आईएनसी यानी कांग्रेस के, देवली उनियारा से हरीश मीणा, चौरासी से राजकुमार रोत, झुंझुनू से ब्रजेंद्र ओला और खींवसर से हनुमान बेनीवाल। ये देखो हनुमान बेनीवाल पहले सांसद थे, फिर विधायक बने, अब फिर सांसद। ये पांच सीट खाली हो गई। अब इन पांचों सीटों से वापस अगले छह महीने में उपचुनाव होंगे। अब तक राजस्थान में दो उपचुनाव हो चुके हैं, पहला करणपुर वाला और दूसरा बागीदौरा वाला। और पे लास्ट जब पूरा हो जाता है ना, पूछते हैं, जैसे पिछली जो अपनी विधानसभा थी, ठीक है, पंद्रह।